दोस्तों, तमिल नाजू प्रीमियर लीग का पहला क्वालिफायर मकाबला निल्लाई रॉयल किंग्स और चेपॉक सूपर गिलीज के बीच खेला जाएगा जहां 27 जुलाई को दोनों ही टीमें SCF क्रिकेट ग्राउंड पर आमने सामने होगी इस मैच में जीत दर्ज करने वाली टीम सीरा फाइनल में पहुँचेगी और हाने वाली टीम को एक मौका और मिलेगा निल्लाई रॉयल किंग्स इस लीग में 6 मुकाबले जीत कर पहले स्थान पर है जबकि चेपॉक सूपर गिलीज दूसरे स्थान पर दोस्तों इस मैच का हम यहाँ आपको पूरा प्रोडिक्शन बताने वाले हैं इसके लिए इस पूरे वीडियो को आखिर तक जरूर देखेगा इसके अलावा अगर आपने अभी तक हमारा चैनल कैश कर ले सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कीजे ताकि आपको हर मैच का प्रोडिक्शन और सारे अप्डिट्स का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके दोनों टीमों के बीच ये मुकाबला SCF क्रिकेट ग्राउंड पर खेला जाएगा इस मैदान पर पिशले कुछ खेले गए मुकाबलों की बात करें तो पहले बलेबाजी करने वाली टीम ने यहां सबसे जादा मैच जीते हैं तो ऐसे में टॉस जीतने वाली टीम इस मैदान पर पहले बलेबाजी करना पसंद करेगी हलकी बारिश का खत्रा इस मैच पर बना हुआ है और खास बात ये है कि ज़िदी दोनों टीमों में से कोई भी टीम मैच हारती है तो उसे एक मौका और मिलेगा और अलिमिनेटर मुकाबले में मैच जीतने वाली टीम के साथ दूसरा क्वालिफायर मैच खेला जाएगा दोनों ही टीमों के प्रदाशन की बात करें तो पहले बात करेंगे निलाई रॉयल केंग्स टीम के बारे में इस टीम ने अभी तक तमिलनादू प्रीमियर लीग में काफी अच्छा प्रदाशन किया है टीम ने कुल 7 मैच खेले हैं जिसमें से 6 में टीम को जीत मिली है जबकि एक में ही हार का सामना करना पड़ा है इस टीम का पूरा दारमदार बलेबाज, संजयादव, बाबा अपराजित, बाबा इंद्रजीत, सूरे प्रकाश के कंधों पर रहेगा जबकि गेन बाजी की कमान के एश्वरन, अतिश्वराज, एनेस हरीश के कंधों पर रहने वाली है हाला कि अभी तक इस टीम ने काफी अच्छा टूनामेंट में किया है और टीम चाहेगी कि ये मैच जीत कर फाइनल का टिकेट कटवाया जाए वहीं चेपॉक सूपर गिली इस टीम के प्रोडर्शन की बात करें तो तमिलनादू प्रीमियर लीग में इस टीम ने काफी अच्छा प्रोडर्शन किया है और अंक तालिका में ये टीम दोसरे स्थान पर है अब तक टीम ने साथ मुकाबलों में इसे पांच मुकाबले जीते हैं खास बात ये हैं कि टीम काफी अच्छा प्रोडर्शन कर रहे हैं और पिछले पांच मुकाबले लगातार इस टीम ने जीते हैं टीम के बल्ले बाजी की बात करें तो इस क्वालिफायर मुकाबले में पूरा दानुवदार, कौशिक गांधी, एंड जगदीशन, साई किशोर और सोनु यादव के कंधों पर रहने वाला है जबकि गेनबाज एकी बात करें, तो संदीप, वर्यर, एम सध्धार, आरणु कुमार और अलेक्जेंडर जैसे गेनबाज टीम के पास मौजूद हैं, जो अब तक काफी अच्छा प्रोडेशन करते आ रहे हैं तो ये टीम भी चाहेगी कि ये मुकाबला जीतकर सीधा फाइनल में पहुचा जाए अब मैच प्रेडिक्शन की बात करें तो इस टूनामेंट का पहला मुकाबला इन दोनों ही टीमों के बीच खेला गया था और सोपर ओवर में निलाई रॉयल किंग्स ने मैच जीता ऐसे में ये क्वालिफार मुकाबला काफी रोमान्चक होने वाला है क्योंकि दोनों ही टीमों के पास काफी अच्छे खिलारी मौजूद है अभी तक दोनों ही टीमों के बीच कुल 6 T20 मुकाबले खेले गए हैं जिसमें रॉयल किंग्स ने दो और सोपर गिलीज ने 4 मुकाबले जीते हैं हाला कि आकडों में सोपर गिलीज हमेशे आगे रही है लेकिन इस बार निल्लाई रॉयल किंग्स ने काफी अच्छा प्रोडशन किया है तो माना जा रहा है कि ये मुकाबला रॉयल किंग्स आसानी से जीत लेगी नीचे डिस्क्रिप्शन में कुछ इंपॉर्टेंट लिंक दिये हुए हैं यहां क्लिक करके आप हमारे एक्सपोर्ट से बात कर सकते हैं और अपने डाउट्स भी क्लियर कर सकते हैं इसके लावा कुछ और इंफरमेशन भी अगर आपको चाहिए तो आप हमें कॉमेंट करके भी बता सकते हैं जिससे हम आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में उसके बारे में सब कुछ बता सके और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर कीजे साथ ही कॉमेंट करके भी बताइए कि आपको ये वीडियो कितनी पसंद आई है इसके लावा बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजे जुससे हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके